नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन है, UPSC एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन है, वो फेयर चल रही होगी, अच्छी चल रही होगी। एक बार सबसे पहले कमेंट सेक्शन में बताएं कि तैयारी आपकी कैसी चल रही है और लाइक का बटन जरूर दबा दें। देखिए, ONLY UPSC के इस प्लेटफॉर्म पर, इस यूट्यूब चैनल पर पूरी जो UPSC एग्जाम की तैयारी है वो फ्री में कराई जा रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है। और आपको जो रिसोर्सेज हैं, यानी सिर्फ तैयारी फ्री में नहीं कराई जा रही है, बल्कि जो रिसोर्सेज हैं, स्टडी मटेरियल है, बुक्स हैं, वो भी आपको यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, निःशुल्क मुहैया कराए जा रहे हैं। तो जो बच्चे यहाँ पर तैयारी नहीं कर पाते हैं, घर रहते हुए पैसों के अभाव में आप तैयारी नहीं कर पाते हैं, तो ONLY UPSC के इस प्लेटफॉर्म पर आपको पूरी जो तैयारी है निःशुल्क कराई जा रही है। अभी आपकी Polity की क्लास चल रही है, ज़्यादा क्लासेस नहीं हुई है Polity की, और ये क्लास चल रही है। इसकी अभी तक की जितनी क्लासेस हुई हैं, लगभग 38 क्लासेस हुई हैं, और जो अभी क्लासेस हुई हैं ये रिमेनिंग हो चुकी हैं, उसकी एक प्लेलिस्ट बना दी गई, यानी जितनी क्लासेस हुई हैं उसको एक लिस्ट में बना दिया गया है और एक प्लेलिस्ट बनाकर एक लिंक जो है इस प्लेलिस्ट की वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप जाकर यहाँ पर जो जितनी अभी तक की क्लासेस हुई हैं, अगर आपने नहीं किया तो ये कर सकते हैं, और आगे की आज के जैसे क्लासेस हैं ये करते रहें आगे, ठीक है। ऐसे इसी इस अकॉर्डिंग Economy की भी आपकी 19 क्लासेस हुई हैं, ठीक है। Economy की 19 क्लासेस आप कर सकते हैं, इसकी भी प्लेलिस्ट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। 15 तारीख के बाद से आपकी अदर सब्जेक्ट में भी हो सकता है ज्योग्राफी या हिस्ट्री की क्लास स्टार्ट होगी। एक बार कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपकी क्या राय है, हिस्ट्री शुरू होनी चाहिए या ज्योग्राफी, एक बार जरूर बताएं, ठीक है। चलिए, अब कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी आपको हो तो आप nine seven triple one four one zero four eight इस पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सअप कॉल भी कर सकते हैं, आ, उसको रिस्पांस आपको दिया जाएगा। जो भी आपको प्रॉब्लम होती है, जैसे क्लास के रिगार्डिंग क्लास में आपको कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप हमें लाइव डाउट सेशन हमारा किया जाता है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, होता है लाइव डाउट सेशन। यहाँ पर आप जुड़कर जो क्लासेस में आपको डाउट रहता है वो पूछ सकते हैं। टेलीग्राम की जो लिंक है वो भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। चलिए, ज़्यादा समय ना लेकर क्लास की शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैं बता दूं, मेरे नाम से, Shubham Mishra के नाम से एक यूट्यूब चैनल है, मेरा पर्सनल है वो, उसकी भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें अपडेट्स की जाती हैं। मैं अपनी लाइफ के बारे में भी वहाँ पर आपको चीज़ें शेयर करता रहता हूँ और इन फ्यूचर करूँगा भी, तो वो भी आप जाकर यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसी में इसकी भी लिंक दी गई है Shubham Mishra वाले चैनल की। चलिए, ज़्यादा समय न लेकर शुरू करते हैं आज की आपकी क्लास। देखिए, लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, एक बार प्लीज़ सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, क्या देखा था।
लास्ट में मैंने ये आपको बताया था कि अगली क्लासेस में हम लोग देखेंगे कि जो मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्व हैं उनके बीच कुछ टकराव उत्पन्न हुए है ना, कॉन्फ्लिक्ट थे उनके बीच में, वो क्या है वो देखेंगे। लेकिन उससे देखने से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो डीपीएसपी में जो हम लोग पढ़ रहे थे, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो directive principles of state policy देख रहे थे, इसको हम देखेंगे, ठीक है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को देखेंगे, इसके इंपॉर्टेंट ये कह सकते हैं पॉइंट्स को देखेंगे। ये पढ़ने से पहले कि मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो टकराव उत्पन्न हुआ, कैसे उत्पन्न हुआ, वो देखने से पहले इन चीज़ों को थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले कुछ संविधान संशोधन देखते हैं जो अमेंडमेंट किए गए संविधान में। क्या देखेंगे? संविधान संशोधन इसी किसमें किए गए? संशोधन किसमें किए गए? ये संविधान संशोधन इसी डीपीएसपी में किए गए, यहाँ की यानी कि इसी नीति निर्देशक तत्वों में कुछ संविधान संशोधन भी किए गए। वो क्या संविधान संशोधन थे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो डीपीएसपी में किए गए? यानी कि संविधान संशोधन का क्या मतलब है? संविधान में कुछ जोड़ना या घटाना, मतलब संविधान में थोड़ा बदलाव करना ही संविधान संशोधन कहलाता है ना। यही आ, पता है ना आपको, यही बताया गया था। तो ये जो डीपीएसपी यानी कि राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व है, directive principles of state policy, इनमें क्या किया गया? इनमें संविधान संशोधन किया गया। अब वो क्या संविधान संशोधन है वो थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो संशोधन है वो देखते हैं। जैसे हम ये कह सकते हैं भैया, जो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 वाला था, कौन सा था भैया? बयालीसवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन कब किया गया ये बयालीसवां संविधान संशोधन? एक बार सबसे पहले कमेंट सेक्शन में बताया, 1976 में किया गया था, है ना। अब ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन आ, किया गया, यहां पर इसके द्वारा हमारे संविधान में क्या है भैया, संविधान में अनुच्छेद उनतालीस का और तिरालीस का और अड़तालीस का को जोड़ा गया। बात को समझिएगा, अनुच्छेद किस किस अनुच्छेद को जोड़ दिया गया संविधान में? अनुच्छेद उनतालीस का यानी ए वाला जो है उनतालीस ए और अनुच्छेद किस आर्टिकल कितना भैया, आर्टिकल 43 का यानी आर्टिकल तैतालीस ए और क्या क्या जोड़ दिया गया, अनुच्छेद अड़तालीस का जोड़ा गया, ठीक है, यानी ए। बात को समझिएगा, आप समझ रहे हैं चीजों को। जो बयालीसवां संविधान संशोधन था उसके द्वारा अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद तैतालीस ए और अनुच्छेद अड़तालीस ए को जोड़ दिया गया। पहले ये संविधान में नहीं थे, मतलब पहले ये क्या क्या थे, पहले ये आ, आपके जो directive principles of state policy यानी डीपीएसपी है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, इनमें ये नहीं दिए हुए थे। बात क्लियर हो गई। तो हमने पढ़ा था ना कि भैया उनतालीस ए, तैतालीस ए और अड़तालीस ए, ये हमने देख लिया है ना, पढ़ लिया है ना कि क्या क्या चीज़ें हैं। एक बार प्लीज़ बताएं कि उनतालीस ए क्या है, तैंतालीस ए क्या है और अड़तालीस ए क्या है। एक बार प्लीज़ सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में बता दें कि ये चीज़ें हैं क्या, एक बार प्लीज़ सबसे पहले बताएं। देखिए उनतालीस ए जो है मैंने बताया ना, सारा पढ़ाया है, छत्तीस से इक्यावन तक हमने देख लिया कि क्या क्या चीज़ें हैं। तो भैया उनतालीस ए जब मैंने पढ़ाया तो आपको बताया ना, समान अवसर के लिए आधार पर न्याय जो है वो निःशुल्क मिलेगा, न्याय विधिक अधिकार, विधिक सहायता वगैरह मिलेगी, ये यहाँ पर दिया गया है ना भैया, क्लियर है ना। समान अवसर के आधार पर मतलब न्याय भी उचित तरीके से मिलेगा, ऐसा नहीं है कि किसी को यहाँ पर न्याय मिल रहा है और अगला जो है उसके पास वकील रखने तक के पैसे नहीं। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी। इसी तरीके से तैंतालीस ए भी देखा और अड़तालीस ए भी देखा। तो ये क्या है, ये संविधान बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ उसके द्वारा ये जोड़ा गया, इससे पहले नहीं था। क्लियर हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट क्या था, संविधान संशोधन था जो यहाँ पर जोड़ा गया। इसे नोट डाउन आप कर लें कि भैया बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत या के माध्यम से अनुच्छेद उनतालीस का, तैंतालीस का और अड़तालीस का को या फिर जोड़ा गया या कह सकते हैं अंततः स्थापित किया गया, इस तरह से आप कह सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, यहाँ पर जोड़ा गया। ठीक है, अब देखिए ये तो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ। ठीक है, क्या हुआ, बयालीसवां संविधान संशोधन। अब चौवालीसवां संविधान संशोधन भी यहाँ पर उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। संविधान संशोधन तो पता है ना क्या है, मतलब किसी चीज को जोड़ा गया या घटाया गया संविधान से। तो यहां पर क्या है, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी एट का ये अमेंडमेंट था जो कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया। ठीक है, तो ये नाइनटीन सेवेंटी एट वाला जो था इसके द्वारा क्या किया गया, अनुच्छेद अड़तीस में भाषा में संशोधन कर दिया गया। क्या किया गया, अनुच्छेद अड़तीस में भाषा में क्या किया गया, संशोधन किया गया। मतलब बात को समझिएगा, भाषा में संशोधन का मतलब जो यहां पर भाषा थी अनुच्छेद अड़तीस की, ठीक है, उसमें क्या किया गया, जो लैंग्वेज यहां पर दी गई थी जिस लैंग्वेज में, उसमें यहां पर क्या किया गया, परिवर्तन किया गया। बात को समझ रहे हैं। तो यहां पर क्या है, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा अनुच्छेद अड़तीस में भाषा में क्या किया गया, परिवर्तन किया गया। इसी हिसाब से फिर आगे भी संविधान संशोधन के द्वारा डीपीएसपी यानी कि मूल जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें परिवर्तन किया गया। क्या परिवर्तन किया गया, जैसे छियासीवां जो छियासी संविधान संशोधन है, क्या है भैया, छियासी जो हमारा संविधान संशोधन है, ठीक है, संविधान संशोधन है, संशोधन, ठीक है। ये क्या भैया यहाँ पर किया गया भैया 2002 वाला जो ये संविधान संशोधन है, यहाँ पर आपका जो छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए जो प्राथमिक शिक्षा के अधिकार को क्या है यहाँ पर जो यहाँ पर दिया हुआ था, कहने का मतलब है कि आपने देखा ना कि यहाँ पर प्राथमिक शिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्ष के बच्चों को है, यहाँ पर डीपीएसपी में दिया गया था ना। तो ये जो अधिकार है उसको क्या किया गया, उसको मूल अधिकार का दर्जा दे दिया गया। हमने पढ़ा है ना कि भैया 6 से 14 वर्षों के बच्चों के लिए प्राथमिक शिक्षा के अधिकार यहाँ पर मिलेंगे, राज्य ये प्रयत्न करेगा, है ना, डीपीएसपी में हमने पढ़ा ना। तो ये क्या किया गया, ये छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से, 2002 में मतलब किया गया था छियासीवां संविधान संशोधन, यहाँ पे 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए प्राथमिक शिक्षा के अधिकार को क्या किया गया, अनुच्छेद किसमें जोड़ दिया गया, अनुच्छेद उन सॉरी 21 में जोड़ दिया गया। किसमें जोड़ दिया गया, 21 ए में जोड़ दिया गया। बात को समझिएगा, यहाँ पर जीवन जीने की ये इक्कीस ए क्या है, ये तो भैया फंडामेंटल राइट है ना, मूल अधिकार है ना इक्कीस ए। तो यहाँ पर क्या किया गया, ये जो डीपीएसपी में ये दिया गया था कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए प्राथमिक शिक्षा के अधिकार को क्या किया गया, इस अधिकार को किसका दर्जा दे दिया गया, मूल अधिकार का दर्जा दे दिया गया, और इक्कीस ए में इसको जोड़ दिया गया। किसको, मूल अधिकार का दर्जा दे दिया गया। किसका दर्जा दे दिया गया, मूल अधिकार का। मतलब ये बच्चों का मूल अधिकार अगर ये नहीं मिलता है तो ये वायलेट होगा, तो इस मामला ये खतरे में आ जाता है मूल अधिकार। तो ये क्या है, ये इतना जरूरी था कि यहाँ पर क्या किया गया, इसको किसका अधिकार दे दिया गया, किसमें दर्जा दे दिया गया, इसको मूल अधिकार का दर्जा दे दिया गया और अनुच्छेद इक्कीस ए में जो है इसको डाल दिया गया। समझ आ गई चीजें। तो ये क्या है, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से यहाँ पर किया गया, ठीक है। अब इसको क्या किया गया, साथ ही यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर साथ ही जो अनुच्छेद 45 था जो डीपीएसपी का, यानी कि जो नीति निर्देशक तत्व है, यहाँ पे अनुच्छेद 45 के जो मूल पार्ट को हटाकर क्या किया गया, उसको एक नया पार्ट रखा गया। बात को समझिएगा, यहाँ पर अनुच्छेद 45 में जो चीजें दी गई थी, जैसे अनुच्छेद 45 में क्या दिया गया था, यही ये चीजें दी गई थी ना, तो यहाँ पर अनुच्छेद 45 में यहाँ पर नया चीज जोड़ी गई। यहाँ पे कहा गया भैया 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों की देखभाल और शिक्षा के लिए कर्तव्य है राज्यों का कि वो क्या करेंगे, उनकी देखभाल करेगा। तो क्या भैया अनुच्छेद 45 में क्या जोड़ दिया गया, मतलब जहां जहां डीपीएसपी में पहले 6 से 14 वर्ष के बच्चों की प्राथमिक शिक्षा की बात कही गई थी ना, तो इसको किसका दर्जा दे दिया गया, डीपीएसपी से यहाँ पर जोड़ दिया गया मूल अधिकार में, अनुच्छेद इक्कीस ए में जोड़ दिया गया ना। और वहां वहीं पर अनुच्छेद 45 में जहां पर क्या किया गया, और यानी डीपीएसपी से जब ये चीजें मान लेते हैं हटाई गई या फिर इसको दर्जा दे दिया गया, तो वहीं अनुच्छेद 45 में जब ये चीज़ें मूल अधिकार में चली गई, तो वहीं डीपीएसपी में क्या किया गया, अनुच्छेद 45 में क्या किया गया, यहाँ पर कहा गया कि छः से छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की देखभाल और शिक्षा का कर्तव्य वो है क्या है, राज्य का होगा, राज्य पर डाल दिया गया। ये अनुच्छेद 45 में क्या किया गया, जोड़ दिया गया। तो क्या जोड़ दिया गया, 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए, कम आयु के बच्चों के लिए क्या किया गया, बच्चों के लिए क्या किया गया, यहाँ पर बच्चों के लिए या फिर इनकी देखभाल के लिए, बच्चों के देखभाल के लिए, देखभाल के लिए क्या करेगा, के लिए राज्य क्या करेगा, प्रयत्न करेगा। राज्य यहाँ पर क्या करेगा, राज्य का कर्तव्य होगा कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों, उससे कम के बच्चों को क्या करेगा, देखभाल करेगा राज्य। तो ये क्या है, राज्य का ये कर्तव्य होगा, अनुच्छेद 45 में यहाँ पर जोड़ दिया गया। क्लियर हो गया मामला? एक बार क्लियर हो रहा है तो प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं। प्लीज एक बार सबसे पहले चीजें आपको समझ में आ रही हैं तो एक बार बताएं। अब इसी हिसाब से क्या किया गया, यहाँ पर एक और संविधान संशोधन किया गया, यहाँ पर नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट किया गया, ठीक है, नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट किया गया। ये क्या था भैया, ये संविधान संशोधन क्या था, यहाँ पर 2011 में इसको किया गया। किसमें किया गया, 2011 में किया गया। और यहाँ पर किया गया 2011 में यह संशोधन करते हुए क्या किया गया कि भैया अनुच्छेद 43 का को यहाँ पर जोड़ा गया। क्या है, अनुच्छेद 43 का को यहाँ पर जोड़ा गया, यानी आर्टिकल 43 ए को यहाँ पर संविधान में जोड़ा गया। ये क्या था एक बार देखना, एक बार आप कमेंट सेक्शन में देखना, मैंने आपको ये बताया हुआ है ये क्या था, एक बार आप देखना। और चीज़ें आपको जैसे आर्टिकल्स और भी ज़्यादा एक्सप्लोर करने हैं तो हमारा स्टडी मटेरियल दिया हुआ है यहाँ पर, आपको अगर अभी नहीं दिया गया है तो मिल जाएगा, ठीक है, उसमें आप देखना ये सारी चीज़ें आपको ब्रीफ में दी गई हैं, ठीक है। तो ये क्या था, ये महत्वपूर्ण संविधान संशोधन थे जो डीपीएसपी से जुड़े हुए थे, directive principles of state policy, यानी राज्य के नीति के निर्देशक तत्वों का जो मामला था इससे जुड़े हुए थे, ठीक है। ये बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां, छियासीवां, ये क्या है सारे, ये सारे यहाँ पर महत्वपूर्ण संविधान संशोधन थे जो कि डीपीएसपी से जुड़े हुए थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये सारी बातें तो रह गई। अब ये अभी हम देखते हैं ये जो डीपीएसपी है, बात को समझिएगा, डीपीएसपी है, यहाँ पर क्या है, यहाँ मूल कर्तव्यों में यहाँ पर इक्यावन तक तो हमने देखा था ना, इक्यावन तक ये सारी चीज़ें देख ली थी हमने, तो यहाँ पर इक्यावन तक तो देखा था, यहीं पर इक्यावन ए जोड़ा गया, यहाँ पर इक्यावन का जोड़ा गया था, क्या जोड़ा गया, इक्यावन ए जोड़ा गया। अब यहाँ पर इक्यावन ए का क्या मतलब है, यानी ये जो भाग चार हम लोग पढ़ रहे हैं, भाग चार ही तो पढ़ रहे हैं ना, तो भाग चार क्या है, भाग चार में, भाग चार का में यहाँ पर इक्यावन ए जोड़ा गया, इक्यावन ए, इक्यावन तक तो हमने देख लिया था ना, तो यहाँ पर इक्यावन ए जोड़ा गया यानी इक्यावन का जोड़ा गया। अब यहाँ पर क्या कहा गया, यहाँ पर कहा गया कि राज्य मतलब नागरिकों के कर्तव्य के बारे में बताया गया कि नागरिकों का ये कर्तव्य है, राज्य में अगर नागरिक रह रहे हैं तो ये ये चीज़ें करेंगे, मतलब आपका कर्तव्य है, आपकी ड्यूटीज़ बताई गई है। क्या बताई गई है, आपके नागरिकों की ड्यूटीज़ बताई गई है, जो सिटीजन्स हैं उनकी ड्यूटीज़ को यहाँ पर बताया गया है इक्यावन ए में। क्या बताया गया है, नागरिकों के कर्तव्य के बारे में, नागरिकों के कर्तव्य के बारे में बताया गया। मतलब आप ये कह सकते हैं कि कर्तव्य के बारे में कि हमारा ये कर्तव्य होगा कि हम ये काम करें, ऐसा करें, ऐसा करें, ये हमारे कर्तव्य हैं। तो ये क्या क्या कर्तव्य हैं एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। इक्यावन ए में क्या कहा गया है कि नागरिकों का कर्तव्य होगा। क्या कर्तव्य होगा? पहला कहा गया है कि संविधान का हम पालन करें। क्या कहा गया है? संविधान का, संविधान का पालन, पालन करें, मतलब जो हमारा संविधान तैयार हुआ बनकर उसका हम पालन करेंगे। ये हम नागरिक हैं तो हम उसका पालन करेंगे, हमारा कर्तव्य है, ठीक है, ये कहा गया। और क्या कहा गया? पालन करें और इसके जो संविधान के आदर्श हैं, संस्थाएं हैं, जैसे राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगान, इसका हम क्या करेंगे? आदर करेंगे, सम्मान करेंगे। ये क्या कहा गया है? ये इक्यावन ए यानी इक्यावन का में नागरिकों के कर्तव्य में कहा गया है कि संविधान का हम पालन करेंगे और जो आ, आ, उनके आदर्श हैं, किसके? संविधान का जो आदर्श है, संस्थाएं हैं, जो राष्ट्रध्वज है, क्या है भैया? राष्ट्रध्वज वाला मामला अगर आ गया और राष्ट्रगान वाला मामला आ गया है ना, जो नेशनल एंथम वाला मामला हो गया, इसका क्या करेंगे? इन सबों का आदर करेंगे। हम क्या करेंगे? सम्मान करेंगे, आदर करेंगे, सम्मान करेंगे। ये क्या है? ये इक्यावन ए में मतलब ये हमारी ड्यूटीज़ हैं। अब ये पढ़ाना तो नहीं चाहिए, स्टडी मटेरियल में ही काम चल जाता है, लेकिन अब कई लोगों को ये रहे कि बताया नहीं गया तो बताना थोड़ा बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। इसीलिए मैं थोड़े थोड़े ये जो इक्यावन ए में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं वो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, बाकी आपको स्टडी मटेरियल में सारी सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए अब देखिए ये यहाँ पर कहा गया और क्या कहा गया, नागरिकों का कर्तव्य होगा। ये इक्यावन ए में ही है सारी चीज़ें, मतलब इक्यावन का में ही है सारी चीज़ें। यहाँ क्या नागरिकों का कर्तव्य है, ठीक है। तो यहाँ पर कहा गया भैया जो स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो आदर्श हैं, मतलब उच्च आदर्श हैं, तो उनका भी क्या करेंगे, उनको भी हम दिल में बनाए रखेंगे, हृदय में अपने बनाए रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्या कही गई हैं। बाकी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें की कही गई हैं, जैसे आप पर्यावरण की रक्षा करेंगे, प्राकृतिक पर्यावरण जैसे वन, झील हो गया, नदी हो गया, वन्य जीव हो गया, इन सबों की क्या करना है, हमें रक्षा करना है, ठीक है। उनको क्या करना है, उनको दया भाव से देखना है। तो मतलब कहने का मतलब है ये सारी चीज़ें क्या है, जैसे क्या कहा गया भैया, प्राकृतिक पर्यावरण की बात की गई है, प्राकृतिक पर्यावरण की बात की गई है। प्राकृतिक पर्यावरण मतलब क्या है, वही नदी, झील, वन, ये सब क्या है, नदी, झील, वन, इन सबों का क्या कहा गया है, इनकी हम क्या करेंगे भैया, इनका हम आ, रक्षा करेंगे, इनको दया भाव से देखेंगे, इनकी क्या करेंगे, रक्षा करेंगे, ये हमारा कर्तव्य है। तो ये ये सारी चीज़ें क्यों जो, जोड़ी गई हैं, जैसे नदियां साफ रहें, ठीक है, झीलें साफ रहें, इन स, ये जो नेचर की बात कही गई है, इन पर भी हमारा हमारा कर्तव्य है कि हम भैया गंदगी ना फैलाएं, ये सारी चीज़ें ना करें, इनकी हम रक्षा करें। तो ये सारी चीज़ें इसीलिए जोड़ी गई संविधान में। देखिए संविधान बनकर जब तैयार हुआ तो संविधान छोटा मोटा मामला नहीं है भैया संविधान का, ये इसलिए इसका बहुत ज़्यादा विस्तृत, मतलब जब संविधान बन रहा था तो इसमें सारी चीज़ें जोड़ दी गई कि भैया इससे हमारा जो देश है, देश की तो रक्षा हो, हमारे जो प्राकृतिक पर्यावरण है, जैसे भैया अगर ये नदी अगर आज देख सकते हैं जो क्या हाल है, जो नदियों का या फिर झीलों का जो हाल है, अगर इनकी हम रक्षा नहीं करेंगे तो हम देखिए ये जो पर्यावरण का मामला है, हम कैसे जीवित हैं, हम इन पे डिपेंडेंट हैं और ये हम पे डिपेंडेंट है ना भैया। तो ये क्या है, इसकी हम रक्षा करेंगे, यहाँ पर सीधा सीधा कहा गया है, ठीक है। और भाई ये जो इक्यावन ए है, इक्यावन ए में बहुत सारी बातें कही गई हैं, बहुत सारे पॉइंट्स दिए गए हैं जो आप हमारे स्टडी मटेरियल में देख सकते हैं। क्या देख सकते हैं? स्टडी मटेरियल में, जो आपको कल तक दे दिया जाएगा, ठीक है। ये क्या है, ये इक्यावन ए की बात हो गई। यहाँ पर बहुत सारी मतलब देश की रक्षा के लिए आह्वान करेंगे, राष्ट्र की सेवा करेंगे, बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। एकता जो अखंडता वाला मामला है देश का, आ, उसे हम बनाए रखेंगे, यूनिटी इंटीग्रिटी को आ, बनाए रखेंगे, उसको अक्षुण्ण रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, इक्यावन ए में दी गई हैं, ठीक है। नागरिकों के कर्तव्य के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ये स्टडी मटेरियल में आपको मिल जाएगा। बाकी ये जो क्लासेस हो रही हैं अभी तक, जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है पंद्रह तारीख के बाद से, पंद्रह तारीख के बाद से सोलह सत्रह भी हो सकता है, पंद्रह के बाद से आपको क्या है, ऑन बोर्ड वाली क्लासेस शुरू हो जाएंगी। क्लासेस की ड्यूरेशन लंबी भी होगी। जो बच्चे क्लास नहीं देख रहे हैं, मतलब अभी तक नहीं देखेंगे लास्ट तक, वो फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि आपको भाई वो जो क्लासेस हैं वो क्लासेस नहीं मिल पा रही हैं। तो क्या है यहाँ पर पंद्रह तारीख के बाद, तो ये पंद्रह तारीख के बाद क्या होगा, पंद्रह तारीख के बाद आपकी जो क्लासेस हैं वो ड्यूरेशन पंद्रह तारीख मतलब सोलह सत्रह से भी हो सकता है, पंद्रह के बाद आपको क्या होगा, और सब्जेक्ट की क्लासेस भी शुरू होंगी। और ये जो ड्यूरेशन है वो क्या है भैया, ड्यूरेशन यानी क्लास की जो अवधि है, जो ड्यूरेशन है वो भी बढ़ा दी जाएगी, ठीक है। और क्लासेस की भी शुरुआत होंगी। एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लग रही है, और ये ज़रूर आप सुनिश्चित करें कि लाइक का बटन जरूर दबाया करें, कमेंट सेक्शन में बताया करें और शेयर किया करें अपने दोस्तों तक। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।